दिस न्यूज इस ब्रोट्टिवाए बर्मा ज्वेलर सोलन दे बिगेस्ट ज्वेलरी शोरूम ओफ हिमाचल प्रदेश उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन अबैसे लोगों पर नकेल कसने के लिए पुलिस प्रशासन के सहीयोग से शहर में अनाधिकरित पार्क किये वाहनों के चालान काटेगी उन्होंने कहा कि शहर में रहडी फड़ी वाले अपनी मनमर्जी से रहडी लगा कर समान बेचना शुरू कर देते हैं जिससे शहर में पैदल चलने वाले लोगों को दुरघटना का शिकार होना पड़ता है उन्होंने कहा कि पहले भी शहर में गाडियों द्वारा लोगों को हिट करने के मामले सामने आये हैं उन्होंने मंडे जिलावासियों और दुकानदारों से जिलाप्रशासन का सहीयोग करने की अपील की है अन्यता सक्त कारवाही आमल में लाई जाएगी और चुकी परोन चुके हैं काफी एरियांस तो विद इलब फ्ट पर प्लीस और अधिशनल स्पी सर्ल वह कॉई एक्ट इस रिगार्ड तो हम लोग जो हैं भी काफी चला जो हैं वो नए स्टार्ट करने वाले हैं So this is just a pre-warning to everybody के currently जिनकी भी इलिगली पागड़ वहिकल्स है वो रोड से अपने इलिगली पागड़ वहिकल्स हाटा ले So that let us make Mundi a better and a safer place That footpaths be cleared for the pedestrians And जो रोड है वो वहिकला ट्राफिक के लिए भी क्लीर कर दी जाए And apart from that यह मैंने नोटस किया है Complaints तो हाती ही रहती है And of late काफी बढ़ी है Because of the festive season जो है बहुत सारी encroachments जो है Footpath पे या चहोटा बजार में भूतना चंदरलो गली Indra Market में Indra Market के ऊपर और ITI Bridge पे ऐसा नोटस किया गया है कि बहुत सारा encroachments है If you call it Ready Padi का या फिर अपने दुकान दुकान में समान लगाने कि बजाए फुटपाथ पे हर कोई लगा रहा है और एक होड है कि सामने वाले ने भी समान लगाया तो हम भी लगाएं Right? People market देख लो, आप स्कूल बजार देख लो You just named the bazaar and सभी बंदों ने अपनी दुकान छोड़गे फुटपाथ पे समान लगा रखे Right? But festive season has ended Diwali हुआ, Dashara हुआ, Karwa Chaut हुआ So many festivals were there But तब तक हमने इतना strictness नहीं की थी प्रशासन की तरफ से But I think this is the right time now Because there has been lot of complaints So हम वो भी चलान जो है वो start करेंगे तो मेरी again request रहेगी अभी तो सभी दुकानदारों से कि वो अपना सामान जो है वो फुटपाथ से उठा ले Otherwise कड़ी कारवाई जो है वो प्रशासन द्वारा की जाएगी पुलिस द्वारा भी और कॉर्परेशन द्वारा भी तो यह तीनों Departments जो है वो अपनी कारवाई करेंगे Because बहुत सारे बच्चों ने भी और senior citizens ने मुझे अप्रोच किया था प्रशासन को और पुलिस को भी अप्रोच किया था कि kindly इन encroachments को जो हो हटाया जाए So that एक better जो place है Mandi Because बहुत ही अच्छे design किया गया है तो उसमें से रहनी भी चाहिए We need to maintain that हम सबको अच्छा रगता है कि वही चंडिगड में अच्छा है Traffic rules है, management अच्छी है But that is from the side of citizens also लोग उसको follow करते हैं तो मैं चाहते हैं कि Mandi में भी हम एक ऐसा culture बनाए कि हम अच्छा traffic management रखे, road safety रखे It has been really very sad of late कुछ accidents हुए है Mandi में चहाटा में हुए है, समखेतर में हुए है Because वो एक टसल है, space उतनी ही है हम सभी को बांट के चलना है Pedestrians के लिए भी चाहिए चलने के लिए और vehicles के लिए भी उतना ही space है दिवे हिमाचल टीवी के लिए मंडी से विपलव सकलानी की रिपोर्ट कहते हैं हिमाचल की वादियों में काफी राज छुपे हैं ये हिमाले परवत हमें हजारों साल से विश्वास देते रहे है सुरक्षा का वैसे ही आपके अपने परमाजुलयस पचास सालों से भी ज्यादा वर्शों से आपके विश्वास पात्र रहे हैं और नाते रहे हैं भरोसे की मुस्क्राहट पांच लाक से भी ज्यादा हिमाचली चेहरों पर उनके बनाय आभुष्णों की शुदधा के लिए सही कीमत के लिए सोने के आभुशनों की वापसी पर कोई भी कटोती ना करने के लिए हीरो के जवारातों पर पांच प्रतिशक अधिक दिनागी की गैरंटी के लिए और तो और पांच सेंट तक के हीरे अगर गिर भी जाएं तो उन्हें बिल्कुल मुफ्त पदलने के लिए और जीवन भर मुफ्त मरंबत की गैरंटी के लिए सारे हिमाचल में और कहीं इतनी सुविधाएं एक छट के नीचे कहा मिली है इनका पांच हजार स्क्वेर पुट से भी बड़ा शानदार शोरू स्वयम ही आपको अवंत्रत करता है एक लंबे रिष्टे की शुरुवार करने और उस रिष्टे को जीवन भर कायम रखने के लिए हमारे हिमाचल की सुन्दर्दा जो देश के लाखों लोगों को खीच लाती है अपनी ओ फिर आप कहीं और क्यों जाए जब आपके पास है आपके अपने परमाचल दस